मुख्यमंत्री जी कमलनाथ जी को एक संदेश है आपके माध्यम से कि आप मजबूत मुख्यमंत्री बन के काम करिए, मजबूर मुख्यमंत्री बन के काम मत करिए।
प्रदेश में कांग्रेस सरकार को लेकर आए दिन नेताओं में आपसी खींचतान की खबरें सामने आती रहती है। एक तरफ जहां विपक्ष कांग्रेस सरकार पर आरोप लगाता है, वहीं कई बार कांग्रेस के सहयोगी विधायक मंत्री भी उसे घेरते रहते हैं। अब एक बार फिर कमलनाथ सरकार के ही विधायक और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजयसिंह के भाई lakshman singh ने अपनी ही सरकार पर निशाना साधा है। lakshman singh ने कमलनाथ को इस बार नसीहत देते हुए कहा कि वे मजबूर नहीं, मजबूत मुख्यमंत्री बने।
पूरा प्रयास चल रहा है। मेरा मुख्यमंत्री जी कमलनाथ जी को एक संदेश है आपके माध्यम से कि आप मजबूत मुख्यमंत्री बन के काम करिए, मजबूर मुख्यमंत्री बन के काम मत करिए।
राजगढ़ की चांचौड़ा विधानसभा सीट से विधायक lakshman singh ने कहा कि सरकार एक मजबूत सरकार की तरह काम करे। मुख्यमंत्री को अब सरकार बचाने की कोशिशें छोड़कर जनता के लिए काम करना चाहिए।
अभी तक जो प्रयास हो रहे हैं, सरकार बचाओ बचाओ बचाओ, अब प्रयास करिए सरकार चलाने के लिए, सरकार चले। अभी नीचे दिख नहीं रही है सरकार, किसी क्षेत्र में देख लीजिए आप, काम नहीं दिख रहे हैं, न मनरेगा के काम दिख रहे हैं, स्वास्थ्य सेवाओं की हालत आप देख रहे हैं, स्कूलों में शिक्षक नहीं है, कॉलेजेस में जन भागीदार समिति नहीं बनी है। तो मुख्यमंत्री जी से मेरा यही सुझाव है कि सरकार चलाने में ज़्यादा ध्यान दें, बचाने में कम दें। सरकार है जब तक है, जब तक रहेगी। हम तो चाहते हैं 5 साल रहे, लेकिन रहे ना रहे, लेकिन आप एक मजबूती से काम करके एक मजबूत मुख्यमंत्री बन के बताइए, तभी प्रदेश का भला होगा, प्रदेशवासियों का भला होगा। धन्यवाद।
lakshman singh कांग्रेस सरकार में विधायक हैं और विधानसभा की सरकारी उपक्रम समिति के अध्यक्ष भी हैं। वे कई बार पहले भी अपनी ही सरकार को निशाने पर ले चुके हैं। अब एक बार फिर उनके इस बयान ने विपक्ष को कांग्रेस पर प्रहार करने का मौका दे दिया है।
और हम नहीं कहते, जमाना कहता है कि सरकार काम नहीं कर रही, सरकार केवल चलती रहे। ये चलती का नाम गाड़ी है और गाड़ी चलाने के लिए जनता की गाढ़ी कमाई का जो पैसा टैक्स के रूप में आ रहा है उसकी लूट मची हुई है और लूट के हिस्से में कौन कितना बड़ा भागीदार बने, प्रतिस्पर्धा इसी की चल रही है। प्रदेश तबाह हो रहा है, विकास के काम ठप पड़े, न पंचायतों तक से पैसा मंगवा लिया। जितने स्वीकृत काम थे, अकेले बुधनी विधानसभा क्षेत्र में स्टाम्प शुल्क की राशि से जो स्वीकृत काम थे 37, वो निरस्त कर दिए, पैसा वापस बुला लिया। जनपद पंचायत के सदस्यों से जिला पंचायत के सदस्यों को जो निधि होती थी वो वापस बुला ली, सरपंचों से पैसा वापस बुला लिया। विकास के कामों के लिए जो पैसा गया था मेरी सरकार में, वो पैसा वापस बुला के यहां रख लिया। अब सवाल यही है कि पैसा जा कहां रहा है। केवल खदानों को कैसे लूटें, बजट के पैसे की बंदरबाट कैसे करें, इसी काम में लगे हुए हैं ये। सरकार कहीं नहीं चल रही। अब तो चेतो कमलनाथ, आपकी पार्टी के लोग प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रहे हैं।
Report, talented India.
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।